आज हम बनाएँगे एकदम नए तरीके से अरबी की बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सब्ज़ी। एक बार आप इसको देख लेंगे ना तो बनाए बिना रह ही नहीं पाएँगे। और यकीन मानिए बच्चों से लेके बड़ों तक ये सब्ज़ी सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें।
Hello everyone, welcome back to my channel Tandoori Tadka. मैं हूँ कृति और आज फिर से लेकर आई हूँ मैं आपके लिए एकदम नई रेसिपी। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर 250 से 300 ग्राम के आसपास अरबी ली है और अब हम इसको भाप में पकाएँगे। तो यहाँ पर मैंने एक स्टीमर में पानी गर्म करने के लिए रख दिया था। अब हम इसके ऊपर स्टैंड रख देंगे और इसके ऊपर हम सारी अरबियाँ रख देंगे। तो ये मैंने सारी अरबी इसमें रख दी है और अब हम इसको कवर करके थोड़ी देर के लिए पका लेंगे। तो थोड़ी देर हो चुकी है, चलिए हम अरबी को चेक कर लेते हैं। तो एक चाकू की मदद से इस तरीके से हम चेक करके देखेंगे। तो आप देख सकते हैं चाकू अंदर अच्छे से जा रहा है, तो इसका मतलब अरबी हमारी भाप में अच्छे से पक चुकी है। चलिए इसको ठंडा कर लेते हैं और जैसे ही अरबी हमारी ठंडी हो जाएगी हम इसके छिलके निकाल देंगे। भाप में पकाने के बाद अरबी के छिलके आराम से निकल जाते हैं, ये देखिए। वैसे अरबी को छीलने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है और इस तरीके से आप देखिए कितने फटाफट छिलके इसके निकल जाते हैं। तो चलिए इसी तरीके से हम सारी अरबी छील लेंगे। अब हम अरबी को एक बाउल में डाल देंगे क्योंकि हमें इनमें और भी चीज़ें मिलानी है। तो सबसे पहले हम इसमें आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, आधा छोटा चम्मच हम इसमें धनिया पाउडर डालेंगे, एक चुटकी हल्दी पाउडर इसमें ऐड करेंगे, आधा चम्मच गरम मसाला डालेंगे, एक चौथाई के करीब हम इसमें काली मिर्च डालेंगे। अब यहाँ पर दो बड़े चम्मच मैंने दही लिया है तो इसको भी हम सारे अरबी में डाल देंगे। अब हम इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल। हमें इसमें सरसों का तेल ही यूज़ करना है क्योंकि मैरिनेशन में सरसों के तेल से ही ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। चलिए अब तेल डालने के बाद इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेते हैं ताकि दही, मसाले और तेल आपस में अच्छे से अरबी में कोट हो जाए। अब सारी चीज़ें मिलाने के बाद हम इसको आधे घंटे के लिए रेस्ट करने देंगे। चलिए आधा घंटा हो चुका है और अब हम अरबी को हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर एक पैन लिया है और इसमें हम एक चम्मच तेल डालेंगे। अब एक एक करके हम सारी अरबी इसमें डाल देंगे। आराम से एक एक करके सारे मसाले के साथ अरबियों को डालें ताकि मसाला भी अच्छे से सिक जाए। और अब हम अरबी को एक तरफ से सिकने देते हैं, उसके बाद ही हम दूसरी तरफ से सेकेंगे। तो इसको थोड़ी देर के लिए कवर कर देते हैं और जब ये एक तरफ से सिक जाएँगी हम इनको पलट कर दूसरी तरफ से भी सेक लेंगे। गैस की फ्लेम को हमें लो ही रखना है ताकि अरबी अंदर तक अच्छे से सिक जाए। और चलिए अरबी हमारी अच्छे से सिक चुकी हैं। चलिए अब हम इनको एक प्लेट में निकाल लेते हैं और आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा सुंदर ये अरबी दिख रही है। ऊपर से भी आप देख सकते हैं ये अरबी कितनी ज़्यादा क्रिस्पी दिख रही है। चलिए अब हम ग्रेवी के लिए मसाला तैयार कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक बड़े साइज़ का प्याज लिया है, इसको हम जार में डाल देंगे। साथ में हम इसमें चार लहसुन की कलियाँ डालेंगे, एक से डेढ़ इंच हम इसमें अदरक का टुकड़ा डालेंगे, दो इसमें साबुत लाल मिर्च डालेंगे।
और अब मसाले के टेस्ट को बढ़ाने के लिए हम इसमें एक चम्मच साबुत हरा धनिया डालेंगे। चलिए इन सबको हम बारीक पीस लेते हैं। तो ये हमारा मसाला बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब यहाँ पर हम एक पैन लेंगे, तो जिसमें मैंने अरबी फ्राई की थी वही पैन मैं वापस से यूज़ कर रही हूँ। इसमें हम एक चम्मच के करीब सरसों का तेल डालेंगे। सरसों के तेल से arbi ki sabji में स्वाद बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा हम इसमें एक चम्मच जीरा डालेंगे और जो मसाला हमने अभी पीस कर रखा था उसको भी डाल देंगे। अब ये जो मसाला है इसको हम थोड़ी देर के लिए चलाते हुए सेक लेंगे और जैसे ही मसाला सेक जाएगा हम इसमें एक मीडियम साइज़ की टमाटर की प्यूरी बनाकर डाल देंगे। और अब टमाटर को भी हम सारे मसाले में अच्छे से मिला लेंगे और इसको भी थोड़ी देर के लिए सेकने देंगे। तो दो से तीन मिनट के लिए हम इसको कवर करके सेक लेंगे। तो लगभग तीन मिनट हो चुके हैं और मसाला हमारा अच्छे से सेक गया है। ये देखिए, इसको एक बार अच्छे से मिला लेते हैं और चलिए इसमें हम कुछ मसाले मिलाते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर आधा चम्मच डालेंगे लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच नमक डालेंगे। इन सारे मसाले को डालने के बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और इन सबको अच्छे से मिलाते हुए सेक लेंगे। तो लगभग चार से पाँच मिनट के लिए हमें इसको सेकना है। तो यहाँ पर मैंने इसको कवर कर दिया है ताकि ये अच्छे से सेक जाए और चार से पाँच मिनट बाद ये मसाला हमारा अच्छे से सेक चुका है। एक बार हम इस सारे मसाले को अच्छे से मिला लेते हैं और अब हमने जो अरबियों को सेक कर रखा था वो हम इसमें मिला देंगे। तो चलिए एक एक करके सारी अरबियाँ हम इस मसाले में डाल देते हैं। अब हम अरबी को मसाले के साथ अच्छे से मिला लेंगे ताकि जो भी मसाला है वो अरबी में अच्छे से मिल जाए और उसके बाद हम इसमें डालेंगे पानी। तो यहाँ पर हमें बहुत ज़्यादा पानी इसमें ऐड नहीं करना है, एक गिलास जितना हम इसमें पानी ऐड करेंगे क्योंकि जो ग्रेवी है वो थोड़ी सी थिक रहे। और अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिला देते हैं और मिलाने के बाद इसको चार से पाँच मिनट के लिए हम ढककर पका लेंगे। तो आप देख सकते हैं तेल ऊपर आ गया है, यानी कि जो ग्रेवी है हमारी अच्छे से पक चुकी है और जो भी ग्रेवी का टेस्ट है वो अरबी के अंदर भी अच्छे से आ चुका है। चलिए अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच के करीब कसूरी मेथी। इससे जो आपकी सब्जी में टेस्ट है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। और साथ में हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा धनिया पत्ती। तो एक बार आप इस तरीके से arbi ki sabji ज़रूर बनाकर देखें, यकीन मानिए ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो ये हमारी अरबी की मसालेदार बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सब्जी एकदम रेडी हो चुकी है। आप भी इस तरीके से एक बार ज़रूर बनाकर देखें। वीडियो पसंद आई है तो लाइक और शेयर ज़रूर से करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि मेरी आने वाली हर नई रेसिपीज़ आप तक पहुँच पाए।